नमस्कार जैहिंग वंदे मातरम मैं सुधिर कुबल इन फोकस में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की कड़ी में हम जिस विशय पे बात करने वाले हैं वो है रियल इस्टेट और खास करके मिरा भाहिंदर रियल इस्टेट में बंबै से सटा एक छोटा सा नगर था मिरा भाहिंदर जो एक 20-25 साल पहले पानी की किल्लत से जूज रहा था लेकिन आज वही मिरा भाहिंदर एक महानगर का रूप लेने के कगार पे है और इसका सबसे बड़ाश रहे जाता है यहां के स्थानिक निवासियों को और उसके साथ-साथ यहां के प्रॉपर्टी डिलर्स को दोस्तों इसी कड़ी में आज हमारे साथ है एक मान्यवर जिनोंने इस प्रॉपर्टी डिलर्स डिलिंग में काफी कुछ नाम कमाया हुआ है आज हम हमारे साथ रूबरू होने वाले है फाउंडेशन ओफ मिरा भाहंदर प्रॉपर्टी डिलर्स असोसियेशन के अध्यक्ष श्री अजेदुवेजी अजेदुवेजी इन फोकस की तरफ से और हमारी दर्शगों की तरफ से आपका स्वागत है इस एपिसोड की सुरुवात करते हुए मैं सबसे पहले आप अपने लिए और दर्शगों के लिए जानकारी के लिए समझना चाहता हूं सबसे पहले तो मैं आपके दर्शगों को इन फोकस को मैं धिर सारी सुपकमना ही दूंगा धनेवाद करूंगा कि आप सभी जो है यह निर्णा लिए कि आज हमारा और हमारे मीरा भाहिंदर का और खास करके रियल स्टेट के बारे में अपने चर्चा करनी के लिए आप यहा में हमारी इस फांडेशन की शुरुवात हुई हमारी चोटी चोटी असोशियेशन बहुत थी यहां पर लेकिन उस तरीके से कुछ हो नहीं पा रहा था तो हम लोगों ने सभी ने निड़े लिया कि हम सारी असोशियेशन को मर्ज करके अमरिला बोडी बनाए जिसका नाम थ दोशी जी मतलब हर्षद भाई के एक नेतुरतु में हमने यह संगठन बनाया 2014 में इसका उद्देश यह था कि हमारे जितने भी रियल स्टेट फेटरिटी के लोग हैं उनको एक संगठित करना और्गनाइज करना बहुत सारी इसी चीजें हमारे शहर में हमारे रियल स्टे इस यह था कि हमारे चैनल पार्टनर्स जो भी हैं उनको जादस जादा एजूकेट करना उनको और यहां के खास करके यहां के जो डेवलपर से उनको भी सपोर्ट करना हमारे फांडेशन का यहीं उद्देश लेके आज तक हम लोग चल रहे हैं और मेरे खाल से आप सफल भी इसका श्रेय जा रहा है क्योंकि आप प्रॉपर्टी के वैल्यूस को यहां मिरा भाहिंदर शहर में रहिवासियों को आने के लिए उनकी जो जरूरत है उसका खास करके ध्यान रखे मिरा भाहिंदर शहर को एक बड़ा शहर में पूरा कर रहे हो सर कोविड बीस एकिस यह सम करके प्रॉपर्टी में क्योंकि काफी प्रॉपर्टी जो बनने वाली थी वह रुकी उसके बाद और आज आज के तारिक में आप क्या फरक देख रहे हो प्रॉपर्टी से रिलेटेड या उसके डेवलप्मेंट से रिलेटेड या उसके प्राइस को रिलेटेड या उसके को लेखे लिए आप क्या जानकारी देंगे दर्शक को देखें जैसा कि पूरे देश को मालूम है कि कोवीड में किस तरीके से परिशानिया हुई हर तपके के लोग जो है वो परिशान हुए कोई भी बिजनस हुआ होगा सब प्रभावित हुआ उसमें रियल स्टेट भी होग थे चाहे वोडिवलबर हो चाहे वो चञ नल पार्ट्नर हो चाहे वो कॉंत्रेक्टर हो लेबर क्रीस हर लोग प्रभावित हुए और इंफट हमारे जो निवेशक थे इन्वेस्टर्स थे हमारे जो बायस थे वो भी इसमें बहुत ज्यादा सफर किये क्योंकि सिचुवेशन अचानक सब बंद हो गया सिचुवेशन तो आप सबको बतानी की जरुत नहीं है कोविड में क्या हुआ लेकिन उसमें रियल स्टेट बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ हमारे लेबर क्लास के जो लोग थे हमारे चैनल पार्टनर्स में भी ऐसे बहुत सारे लोग थे जिनको मतब ऐसी परिस्तिती हो हो गई थी कि खाने के भी सिचुवेशन बहुत खराब हो गई थी तो उसमें हम सभी जो है दूसरे का हाथ पकड़के दूसरे को हेल्प करके हम लोग सर्वाइब कि और कोविड ने यह हमें बताया कि घर कितना जरूरी है क्योंकि आपने देखा होगा उस समय जब पलायन हो कि आपको सबको कॉरंटाइन होना है या घर में रहना है तो उस समय घर की परिस्तियां कैसी रही और लोग जो है उस समय कैसा मैसूस कि काश अगर आज मेरे पास भी एक घर होता एक च्छत होती तो मैं भी कम से कम इस परिस्तिती में अपने आपको सिक्योर करके और रहता मेरी एक टाइग लाइन इस्तमाल करता हूं उस दिन के बाद से कि रियल स्टेट ही रियल है लोग दुनिया भर के निवेश करते हैं शेयर बजार में गोल्ड में डाइमंड में या इदर उदर मैं सभी को यह बोलूगा आपके चैनल के माध्यम से की रियल स्टेट ही रियल है आप रियल स्टेट में निवेश करिए उसका अच्छा एप्रिशेशन होगा बहुत ही सिक्योर इन्वेस्टमेंट है इसके अलावा एक आपके आपका एक घर जो बनता है जिसका जो हर आदमी क हुआ है मेरा एक सफना होता है खिर किसी शहर में मेरा घर ओ जहां मैं रहता हूं तो गहर रहता है और वह ए्प्रेशेट होता है उसमें कोई ज्यादा जैसे शोंट पी अप्डाउं लगा रहता है लेकिन यह जो चीज़् है यह स्लोंट स्टडई बढ़ते रहती है और पहले अपने लिए घर जरूर लेंगे उस वज़े से डिमांड बहुत बड़ी और जैसा कि मैं एक ग्जामपल दूँ आपको कि पानी होता है पानी पाइपलाइन होती है पाइपलाइन में जो पानी का फ्लो होता है उसको अगर आप रोग दो ठीक है तो वहां से तो बंद था मार्केट बंद थी तो अचानक जब कोविट खुला तो इस चीज के डिमांड बढ़ी तो आज इस समय हमारे खास करके हमारे मुंबई महरास्ट्रा और मैं बात करूंगा हमारे मीरा भाहिंदर शहर में इतनी अच्छी और इतनी ज्यादा डिमांड है बड़े-ब इंवेस्टर्स जो आज सबब में जो रहते हैं वह आज यहाँ पे पलायन कर रहे हैं क्योंकि जिस तरीक यह अग्यापे यह मारा सीटी डिवलप हो रहा है वाहिंदर यहां पे डवलप्मेंट के बारे में बहुत सारी चीजे यहां पे इस वजह से आज यहां पे ब्यांड जादा है उसी हिसाब से supply भी जादा है और builder पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारी जो supply है उसको पूरा कर सके सर economy में जनरली एक सिखाया जाता है कि demand supply को line को जो intersect करता है वो आपका price रिसाइट करता है मेरा भाहिंदर का आज की जो परिस्तिती है जैसे आपने कहा कि डिमांड काफी बढ़ गया है उसी तरह सप्लाइब भी अच्छा कासा हो गया हुआ है तो उसको आज के दारिक में यह जो रेट्स है वो मैच कर रहे हैं बिल्कुल मैं बताऊंगा कि मेरा भाहिंदर का जो सेशन आया तो मार्केट डाउन हो गए मैं आपको बताओं को जैसे महामारी सिच्वेशन में भी मेरा भाहिंदर का रेट जरा भी हिला नहीं क्यों क्योंकि यहां पर एक स्टेबल मार्केट है बहुत जादा हाइप क्रियेट करके और रेट बढ़ा देना ऐसा कुछ नहीं ह है और हम लोगों का भी इसमें बहुत बड़ा रोल है हम जो हमेशा रेट को जो है रेगुलरेट करते रहते हैं कि मार्केट में कोई भी डेवलपर अनाप शनाप रेट अगर मांगता है तो हम भी उससे बात करके चर्चा करके बताते हैं और आज की दारिक में मार्केट में मार्केट में जो भी मीरा भहिंदर का रहा है स्टेबल रहा है और उसका यही कारण है कि मीरा भहिंदर की मार्केट पूरा श्रे प्रॉपर्टी डिलर्स को जाता है मेरा बहिंदर के अगे बढ़ते हुए मैं जानना चाहता हूं कि अभी जो इंफ्रास्ट्रक्चर यहां पर काफी बड़ा हुआ है तो जैसे मेट्रो आ रही है साथ साथ में अगर आपने देखा डबल डेकर जो अपने पूल प्रशाशन को दूंगा हमारे पूर्व चीफ मिनिस्टर प्रेजेंट के जो डेपर्टी चीफ मिनिस्टर आदर्णी श्री तेवेंदर फर्णविज जी जो हमारे मीरा भाहिंदर के हिसाब से उन्हों ने यहां पर जो मेट्रो का सेंक्शन किया उसका बहुत साथ साथ में रियल स्टेट में भी इसका बहुत इंपक्ट पड़ेगा क्योंकि यह सहूलियत जो है हमारे मार्केट को थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा एमेनिटी जैसे बोलते हैं हर चीज जैसे अभी यहां पर सिमेंट के रोड्स हैं इतने बड़े-बड़े मॉल्स हैं इतन किलोमेटर की रेडियस में कम सकम पांच गार्डन मिलेगे और वईसे वईसे गार्डन नहीं कि छोटा सा मतब एंटर की और खत्म उसमें सारी ब्यवस्थाओं के साथ इस तरीके का यहां पर हैं आप यहां पर मॉल देखेंगे तो एक-दो किलोमेटर की रेंज में काफी सब एकदम इंटरनाशनल क्लास का स्कूल यहां पर राहुल इंटरनाशनल इस जो आज अपने आप में बहुत बड़ा है सेवन स्कॉर स्कूल है दालमिया है रॉयल कॉलज्य मतलब जो नाम लोगे ब्रेंड इस्कुल का वहां वह तो क्या नहीं है में अभी आपको मैं बता मतलब बुल्क में मतलब में मतलब आप मॉल देखेंगे तो में हbyற moолж देखेंगे तो में भाइंसे हवाज इस हमारी जो मेरा भाहिंदर की जो targeting बढ़ते जा रही है उसकी व्हुचतारइस से उसके साब से हमारे इस फेटल भी चाहिये तो फिटल भी यहां पर सरकारी फिटल एक टेमबा फिटल आप उसमें विजिट करेंगे तो आपको लगेगा नहीं कि वह सरकारी फिटल इस तरीके से उसको मैनेज किया हुआ है कोवीट के बाद उसको अपग्डेट किया इसके अलावा और बहुत सारे हॉस्पिटल से यहां महानगर पालिका यहां के कमिशनर यहां के विधायक यहां का पूरा प्रशाशन को मैं धन्यवाद करूंगा कि जिस तरीके से मेरा भाहिंदर में इतनी सारी फैसलिटीज सीमेंट के रोड आप मैं बता रहा हूं आपको कि दो साल के बाद आपको कहीं पे भी नॉमर्मर डामर वाली रोड नहीं दिखेगी यहां तक कि गली कूचे में भी हमारे यहां पर प्रशाशन जो है उसको सीमेंट पूरा सीमेंट का रोड बना रहा तो इंफ के पूइंट आप पूछना चाहूं तो चार , फार साल में आगे कि इंवेस्टर का क्या रोल होने वाला है और उनको आप क्या सला दोगें देखें इनवेस्टर के लिए आज की दारिख में भी और आने वाले समय में भी मार्केट बहुत अच्छी है मैं आपके चनल के माध अच्छा रिटरंस है यहां की मार्केट इकदम स्टेबल है और कोई भी रिस्क नहीं है और जिस तरीके से यहां का इंफ्रस्ट्रक्चर यहां की फैसलिटीज डेबलप हो रही है आने वाले टाइम में 100% रेट्स बढ़ने वाले हैं और मैं हमारे एक्च्वल यूजर्स को भी रिक्वेस्ट करूंगा अपील करूंगा कि आप सभी मेरा भाहिंदर में फ्लाट ले लिजे क्योंकि आने वाले टाइम में मेरा भाहिंदर बहुत जल्दी एक यहां पर घर लेना मतलब सपने की बात हो जाएगी जिस तरीके से यहां पर डेवले की बिल्डिंगे बना करती थी सर आज की तारिख में हाई राइस टावर्स बन रहा है चालिस महला पैटालिस महले के टावर्स की पासिंग भी मेरा भाहिंदर में हुई है और यह सब आने वाले टाइम में टावर्स जब खड़े होंगे तो मतलब लोगों को एक सपने जैसा यह और आगे भी बहुत अची रहेगा अजेजी यह जो अभी इंफ्र ट्रॉक्ट्रसे अमस्टिर आपने बंast है इन्वेस्टर को अबने अपील किया हुआ है एंड यूजय को आपने अपेल किया हुआ है तो एक बात की 1 जानकर यह आ पक्री बेंडिय को चाहिए थी जब आप में अभी कहा कि हाई राइस बिल्डिंग्स आ रही है काफी डेवलप्मेंट्स हो रहे तो आगे चलके फ्यूचर में पानी की किलत नहों कि ऐसे कोई आशवाशन आपको शाषन की तरफ से आया हुआ है या आप दर्शक को बताना चाहते हो जो एंड यूजर जी बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि जो अपने बूला कि मेरा भाहिंदर एक जमाने में पानी की किलत से जूज रहा था हंडेट परसेंट यह बात सही ह उस समय पानी की बहुत किलत थी और मच्छर की भरमार थी अगर मैं आपको बताओ 90 की बात मैं इस फिल्ड में 90 से मेरा भाहिंदर में हूं 90 में इसी जगे पर यहां से बैट के मुझे शांती नगर सेक्टर 5 दिखता था बाकी पूरा तालाब पानी से भरा हुआ जो पी नह बहुत अच्छा पानी की सप्लाई हो रही है प्रशासन की तरफ से और आपकी जानकारी के लिए बता दू आपके दर्शकों के लिए बता दू की मीरा भाहिंदर में आने वाले टाइम में 24 by 7 पानी की ब्यवस्था का कमिट्मेंट हमारे नगर पालिका और यहां के जो भी ह हमारे जन प्रतिनिदी है उनके माध्यम से किया गया है आपको शायद पता होगा कि सुरिया डैम का जो प्रकल्प जो चल रहा है बहुत जल्दी साल दो साल डेर साल के अंदर वो फिनिश हो जाएगा कनेक्शन हो जाएगा मीरा भाहिंदर में जिस तरीके से नगर पालिकार हमको अगर 40 माला 45 माले की बिल्डिंग बनाने की पर्विशन दे रही है तो जवाबदारी भी उसकी बनती है कि वहां पर रहवासियों को पानी भी मिले तो उन्होंने सारी ब्योस्थाओं को अल्री किया हुआ है उसी के हिसाब से उसके अकॉर्डिंग हमारे शहर का डिपल पानी है और वह भरपूर उनके सारी प्लानिंग है और मुझे लगता है कि देड़ साथ दो साल के बाद मेरा भाहिंदर में बहुत भरपूर पानी होगा जहां पे कोई किलत नहीं होगी जब नल खोलेंगे तब पानी मिलेगा अजय जी एक और बात समझना था मुझे कि बहुत सारे देशा की आपको मैं बता हूं कि पहले रियल स्टेट के जो चैनल पार्टनर्स हुआ करते थे वह जस्ट उनको कोई रेकोगनाइज नहीं करता था अगर सपोस्ट हम कहीं लोन लेने जाए तो बोले क्या प्रोफाइल या तो बोले हम रियल स्टेट में है तो ब वैसा बहुत लोग कमाये गौवर्मेंट को भी दिखता दिखता रहा कि यार लोग कंसे मतलब कंटीनियू जो है इसमें ग्रो कर रहे हैं इंकम है इनकी तो गौवर्मेंट ने ने इसको रेकोगनाइज किया इसकी एक रेगुलेटरी बनाई जैसे की रेरा जिसको बोलते है गौवर्मेंट ने मैं गौवर्मेंट को इसके लिए थांक यू बोलूँगा कि उन्होंने इस इंडस्टी को भी रेकोगनाइज किया और उन्होंने भी हमको एक रेरा नंबर दिया जिसको हम बोल सकते हैं जो इंडस्टी में काम कर रहा आया तो रेरा के साथ बहुत सारे नाचिशब्स और आपई नवी ऐसे कंप्लिकेसं बीटबों आइसे नही नहीं गाईलेंग जहाई जो मैं हमेशा एक मेरा वहनेदर शेहर का एक न्यत्रवध करता हूं हमारे और रेल सा है चनलेंगियेंग मैं जो भी रेकिन करो अपने आपको हमारे ऑर रेकिनाया थासाव स से बोलूगा हमारे सभी चैनल पार्टनर्स को कि आप सबसे पहले लेगे आप अगर ड्राइविंग करते हो तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस की जरूद पाड़ती है वैसे अगर आप रियल स्टेट का काम करते हो तो आपको रेड़ा लेना बहुत जरूरी है दूसरा अभी suppose अगर मुझे रेरा नंबर फिर से लेना है तो मुझे एक 20 घंटे की ट्रेनिंग करनी पड़ेगी रेरा के कुछ ऐसे रूल्स रेगुलेशन उसकी कुछ गाइडलाइंस ऐसे कुछ उसके एजुकेशन जैसे कुछ टॉपिक्स है उसको मुझे पढ़ना पड़ेगा वह हम पढ़ लेंगे 20 घंटे के हम ट्रेनिंग लेंगे इसके बाद फिर हमको रेरा में जाके एक्जाम देना है वह हंड्रेड म अध्यम से हमारे सभी दर्शकों को खास करके हमारे रियल स्टेट ब्रोकर्स को जो हमारे पूरे मुंबई शहर में पूरे महरास्ट्रा में उनको यह बताना चाहूंगा कि आप सभी यह कोर्स जरूर करें और उस इक्जामिनेशन में पास होंगे तभी आपको रेरा मिलेग यह सप्टेंबर तक का डेडलाइन है उसके अंदर अंदर जो है अपने को यह पूरा प्रोसेस करना है तब जाके हम अपने और इसे बहुत सारे चलेंजिस हमारे रियल स्टेट में अप्ग्रेडेशन बोल सकते हैं चैलेंज नहीं हमारे सबी चलेंडर पार्टनर्स जो है अपने आपको आए दिन जो भी नहीं नहीं चीजें आ रहे हैं उससे अपने आपको अप्रेट करके और आगे बढ़े अजाई जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपके माध्यम से हमने अपने रियल इस्टेट जो डिलर्ज है प्लस हमारे दर्शिक प्लस इन्वेस्टर्स उनको जो आपने मार्गदेशन दिया हुआ है उसके लिए हम बहुत-बहुत धन्यवाद कहते हैं आपको थैंक यू सुम्द थैंक यू सुम्द थैंक यू